नमस्कार, current affair MCQs प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। प्रश्न था, अर्थशास्त्र के संदर्भ में आधार वर्ष क्या है? सबसे कम मुद्रास्फीति दर वाला वर्ष, आर्थिक सूचकांकों में तुलना के लिए उपयोग किया जाने वाला बेंचमार्क वर्ष, सबसे अधिक जीडीपी विकास दर वाला वर्ष या फिर वह वर्ष जिसमें सीपीआई और डब्ल्यूपीआई समान है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, आर्थिक सूचकांकों में तुलना के लिए उपयोग किया जाने वाला बेंचमार्क वर्ष। आधार वर्ष एक संदर्भ अवधि है जिसका उपयोग समय के साथ आर्थिक और सांख्यिकीय आंकड़ों में परिवर्तन को मापने के लिए किया जाता है। इसे आमतौर पर आर्थिक सूचकांकों में तुलना के लिए बेंचमार्क वर्ष के रूप में चुना जाता है। आधार वर्ष के बिना यह निर्धारित करना कठिन होगा कि आर्थिक संकेतकों में परिवर्तन अर्थव्यवस्था में वास्तविक परिवर्तनों के कारण थे या केवल मापन विधियों या डेटा संग्रहण तकनीकों में परिवर्तन का परिणाम थे। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, आर्थिक सूचकांकों में तुलना के लिए उपयोग किया जाने वाला बेंचमार्क वर्ष। आइए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, भारत के प्रधानमंत्री के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, प्रधानमंत्री को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। दो, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 75 के तहत मंत्री परिषद की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाएगी। तीन, वह राष्ट्रपति की इच्छा पर प्रधानमंत्री का पद धारण करते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर एक के अनुसार राष्ट्रपति उस प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा जो उसकी राय में लोकसभा के अधिकांश सदस्यों का विश्वास प्राप्त करता हो। अतः कथन एक सही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर एक के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर की जाएगी। अतः कथन दो सही नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर तीन के अनुसार प्रधानमंत्री राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत पद पर बने रहते हैं। हालांकि जब तक प्रधानमंत्री को लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त है तब तक राष्ट्रपति उन्हें पद से नहीं हटा सकते। अतः कथन तीन सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अगला प्रश्न, Exit Poll के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Exit Poll एक सर्वेक्षण है जो मतदाताओं द्वारा मतदान करने के तुरंत बाद किया जाता है। दो, यह भारत के चुनाव आयोग द्वारा आयोजित किया जाता है। तीन, मतदान प्रक्रिया के दौरान Exit Poll के नतीजे प्रकाशित करना प्रतिबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर एक दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, ए, केवल एक और तीन। Exit Poll यह एक सर्वेक्षण है जो मतदाताओं द्वारा मतदान करने के तुरंत बाद किया जाता है। इसमें मतदाताओं से पूछा जाता है कि उन्होंने किस उम्मीदवार का समर्थन किया है, जिसका उद्देश्य यह निर्धारित करना है कि मतदान में कौन सी पार्टी आगे है।
अतः कथन एक सही है। ये सर्वेक्षण निजी एजेंसियों द्वारा कराए जाते हैं, न कि भारतीय चुनाव आयोग द्वारा। अतः कथन दो सही नहीं है। चुनाव आयोग मतदान प्रक्रिया के दौरान Exit Poll प्रकाशित करने पर रोक लगाता है, लेकिन उन्हें अंतिम मत डाले जाने के 30 मिनट बाद प्रकाशित करने की अनुमति है। अतः कथन तीन सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, केवल एक और तीन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रच्छन्न बेरोजगारी का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ऐसी स्थिति जिसमें श्रमिक ऐसे कामों में लगे होते हैं जिनमें उनके कौशल और योग्यता का उपयोग नहीं होता। ऐसी स्थिति जिसमें श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। ऐसी स्थिति जिसमें श्रमिक आर्थिक मंदी के कारण बेरोजगार होते हैं, या फिर ऐसा परिदृश्य जिसमें श्रमिक मौसमी नौकरियों में नियोजित होते हैं और ऑफ सीजन के दौरान बेरोजगार होते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, ऐसी स्थिति जिसमें श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। प्रच्छन्न बेरोजगारी वह स्थिति है जिसमें वास्तविक आवश्यकता से अधिक लोग कार्यरत हैं। यह मुख्य रूप से भारत के कृषि और असंगठित क्षेत्रों में देखा जाता है। श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य है और इसका समग्र आर्थिक उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, ऐसी स्थिति जिसमें श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। अगला प्रश्न, भारत निर्वाचन आयोग यानी ईसीआई के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत निर्वाचन आयोग के पास केवल लोकसभा और राज्यसभा के चुनावों के अधीक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण की शक्ति है। दो, भारत निर्वाचन आयोग का राज्यों में पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनाव कराने से कोई सरोकार नहीं है। तीन, मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के ही समान हटाया जा सकता है। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही कथनों का चयन कीजिए। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर एक दो और तीन। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। भारत का संविधान भारत निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चुनावों के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण की शक्ति प्रदान करता है। संसद, लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानमंडल, राज्य विधानसभा और राज्य विधान परिषद यदि मौजूद हों, भारत के राष्ट्रपति का कार्यालय और भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यालय। अतः कथन एक सही नहीं है। ईसीआई का राज्यों में पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनाव कराने से कोई सरोकार नहीं है। यह प्रत्येक राज्य में एक अलग राज्य चुनाव आयोग द्वारा आयोजित किया जाता है। अतः कथन दो सही है। मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की तरह ही हटाया जा सकता है। अतः कथन तीन सही है। दूसरे शब्दों में उसे राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से पारित प्रस्ताव के आधार पर सिद्ध कदाचार या अक्षमता के आधार पर हटाया जा सकता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। अगला प्रश्न, भारत में वर्ष उन्नीस सौ उनासी में स्थापित मंडल आयोग का मुख्य उद्देश्य क्या है? भारत सरकार की आर्थिक नीतियों का आकलन करना, पर्यावरण संरक्षण और सतत विकास हेतु एक रूपरेखा विकसित करना, भारतीय कृषि पर वैश्वीकरण के प्रभाव का अध्ययन करना, या फिर सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति की जांच करना तथा उनकी उन्नति हेतु उपायों की अनुशंसा करना।
इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति की जांच करना तथा उनकी उन्नति हेतु उपायों की अनुशंसा करना। मंडल आयोग भारतीय संविधान के अनुच्छेद 340 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति ने बीपी मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति की। आयोग का गठन भारत के सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को परिभाषित करने के मानदंड निर्धारित करने तथा उन वर्गों की उन्नति हेतु उठाए जाने वाले कदमों की अनुशंसा करने के लिए किया गया था। आयोग ने निष्कर्ष निकाला कि भारत की जनसंख्या में लगभग बावन प्रतिशत ओबीसी हैं, फलतः उनके लिए 27 प्रतिशत सरकारी नौकरियां आरक्षित की जानी चाहिए। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की स्थिति की जांच करना तथा उनकी उन्नति हेतु उपायों की अनुशंसा करना। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय लोकतंत्र की विशेषताएं हैं? एक, लोकप्रिय संप्रभुता। दो, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। तीन, दो दलीय व्यवस्था। चार, प्रतिबद्ध न्यायपालिका। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक, तीन और चार, या फिर एक, दो, तीन और चार। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक और दो। भारतीय लोकतंत्र की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। लोकप्रिय संप्रभुता, यह इस बात पर जोर देता है कि लोग ही सत्ता का अंतिम स्रोत हैं, जो प्रस्तावना हम भारत के लोग में परिलक्षित होता है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिक अपने प्रतिनिधियों को चुनने के पात्र हैं, जो प्रत्येक व्यक्ति के अंतर्निहित मूल्य को दर्शाता है। बहुदलीय प्रणाली, यह विविध विचारों, विचारधाराओं और आवाजों को प्रतिबिंबित करती है तथा एक समृद्ध लोकतंत्र सुनिश्चित करती है। और स्वतंत्र न्यायपालिका, यह कानून के शासन को कायम रखती है और व्यक्तिगत अधिकारों की रक्षा करती है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक और दो। अगला प्रश्न, PraVaHa Software को अक्सर समाचारों में देखा जाता है क्योंकि पानी के नीचे अन्वेषण, कुल तकनीकी और वाणिज्यिक नुकसान, गंगा डॉल्फिन का संरक्षण या फिर वायु गतिकीय डिजाइन और विश्लेषण। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, वायु गतिकीय डिजाइन और विश्लेषण। PraVaHa Software, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने एरोस्पेस व्हीकल एरोथर्मोडायनामिक एनालिसिस यानी PraVaHa के लिए पैरेलल आरएएनएस सॉल्वर नामक कंप्यूटेशनल फ्लूइड डायनामिक्स सॉफ्टवेयर विकसित किया है। इसे विशेष रूप से प्रक्षेपण वाहनों और पंख युक्त तथा बिना पंख युक्त यानी विंग्ड एंड नॉन विंग्ड पुनः प्रवेश वाहनों जैसे एरोस्पेस वाहनों के वायुगतिकी एवं ऊष्मागतिकी का विश्लेषण करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह एरोस्पेस वाहनों के चारों ओर वायु प्रवाह का अनुकरण करता है तथा परिणामी बलों और तापीय प्रभावों की गणना करता है, जो इन निकायों के लिए आवश्यक आकार, संरचना एवं थर्मल प्रोटेक्शन सिस्टम को डिजाइन करने के लिए आवश्यक है।
तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, वायु गतिकीय डिजाइन और विश्लेषण। अगला प्रश्न, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह बेल्ट एंड रोड पहल की एक प्रमुख परियोजना है। दो, इसका उद्देश्य उत्तर पश्चिमी चीनी प्रांत झिंजियांग को पाकिस्तानी बंदरगाह ग्वादर से जोड़ना है। तीन, यह स्वेज नहर से बचकर मध्य पूर्व से चीन के ऊर्जा आयात के लिए मार्ग को छोटा कर देगा। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी सीपीईसी, यह उस जगह पर स्थित है जहां सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट और 21वीं सदी का समुद्री सिल्क रोड मिलता है, इसलिए यह बेल्ट एंड रोड पहल की एक प्रमुख परियोजना है। अतः कथन एक सही है। इसका उद्देश्य लगभग 3000 किलोमीटर लंबी सड़कों के नेटवर्क के माध्यम से उत्तर पश्चिमी चीनी प्रांत झिंजियांग को पाकिस्तानी बंदरगाह ग्वादर से जोड़ना है। अतः कथन दो सही है। यह मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच मलक्का जल डमरू मध्य से मौजूदा मार्ग से बचकर मध्य पूर्व से चीन के ऊर्जा आयात के लिए मार्ग को छोटा कर देगा। अतः कथन तीन सही नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अगला प्रश्न, लिडार तकनीक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, लिडार या लाइट डिटेक्शन और रेंजिंग एक लोकप्रिय रिमोट सेंसिंग विधि है जिसका उपयोग पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु की सटीक दूरी मापने के लिए किया जाता है। दो, लिडार लक्ष्य वस्तु के बारे में सटीक थ्री जानकारी उत्पन्न करने के लिए एक स्पंदित लेजर का उपयोग करता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। लिडार या प्रकाश का पता लगाना और रेंजिंग एक लोकप्रिय रिमोट सेंसिंग विधि है जिसका उपयोग पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु की सटीक दूरी मापने के लिए किया जाता है। अतः कथन एक सही है। लिडार पृथ्वी की सतह और लक्ष्य वस्तु के बारे में सटीक थ्री जानकारी उत्पन्न करने के लिए एक स्पंदित लेजर का उपयोग करता है। अतः कथन दो सही है। ये प्रकाश स्पंदन हवाई प्रणाली द्वारा एकत्रित जानकारी के साथ संयोजित होते हैं। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अंतिम प्रश्न है, National Hydrogen Mission के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह विद्युत मंत्रालय की एक पायलट परियोजना है। दो, इसका लक्ष्य 2030 तक एक लाख करोड़ रुपए के जीवाश्म ईंधन आयात और लगभग 50 मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष CO2 उत्सर्जन को कम करना है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। National Hydrogen Mission यह नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की एक पायलट परियोजना है। इसका उद्देश्य देश के भूभाग और कम सौर एवं पवन टैरिफ का लाभ उठाकर कम लागत वाली हरित हाइड्रोजन का उत्पादन करना है। अतः कथन एक सही नहीं है। मिशन का लक्ष्य 2030 तक एक लाख करोड़ रुपए के जीवाश्म ईंधन आयात और लगभग 50 मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष CO2 उत्सर्जन को कम करना है।
अतः कथन दो सही है। इस बदलाव को सक्षम करने के लिए ग्रीन हाइड्रोजन को एक आशाजनक विकल्प माना जाता है। हाइड्रोजन का उपयोग अक्षय ऊर्जा के दीर्घकालिक भंडारण, उद्योग में जीवाश्म ईंधन के प्रतिस्थापन, स्वच्छ परिवहन और संभावित रूप से विकेंद्रीकृत बिजली उत्पादन, विमानन तथा समुद्री परिवहन के लिए भी किया जा सकता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा गठबंधन सरकार की विशेषता नहीं है? विभिन्न हितों का समायोजन, संघवाद को मजबूत करना, बेहतर प्रतिनिधित्व या फिर निरंकुश नियंत्रण। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए and stay motivated.
Dear viewers, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।